सियावर रामचंद्र की जय, श्री रामानंद भगवान की जय। श्री राधे राधे। भक्तों, ईश्वरीय शक्ति का अनुमान कोई जीव नहीं लगा सकता है। अपनी बुद्धि के अनुसार ही अनुमान किया जाता है, परंतु ईश्वरीय शक्ति हमारी बुद्धि के बाहर होती है। कल आप लोग श्रवण कर रहे थे, भगवान श्री रामानंदाचार्य जी ने कहा था अनंतानंद जी से कि योगानंद को वो मधुर अमृत रस पिलाओ जो आद्याचार्य श्री आंजनेय जी ने कृपा पूर्वक प्रदान किया था, इससे इनकी तृप्ति होगी। तो अनंतानंदाचार्य जी ने कहा कि प्रभु, वो तो उसी दिन गुरुबंधुओं में बट गया और वो हो सकता है सूख ही गया हो, उसका अंश मात्र बचा होगा तो। लेकिन जब महाराज जी ने कहा उसको ले करके तो आओ तो देखो तो, तो चकित रह गए वे देखकर कि महाराज बंटने पर भी वो कम नहीं हुआ था और एक लंबा समय बीत जाने पर भी सूखा नहीं था। और गुरुदेव की आज्ञा से योगानंदाचार्य जी को श्री अनंतानंद जी महाराज ने वो दिव्य अमृत रस पिलाया। भगवान श्री रामानंद जी महाराज ने कहा अनंतानंद से कि देखो, मारुति अर्थात श्री हनुमान जी जो है ना, वो एक संत हैं और संत की दी हुई वस्तु में कमी कभी कमी कहाँ से आ सकती कभी। इसलिए ये ज्यों कहते हुए अमृत रस रखा रहा था और अनंतर वो रस उसी समय जब योगानंद जी को पिलाया गया तो अभी वो समझ पाए कि ये क्या था, ये अद्भुत जिन बारिक सपने लहे हो, वही जान सकते हैं भक्तों। योगानंद जी को प्रस्थान त्रयी का भाष्य और चतुर्विंशति तत्वों के तात्विक ज्ञान का अनुभव सहज में ही गुरुदेव भगवान ने करा दिया। कारिका और अनीश्वर सांख्य तथा योग के सेश्वर सांख्य का रहस्य भी समझ में उनके आ गया। काल स्वभाव और ईश्वर को सांख्यवादी जगत का कारण क्यों नहीं मानते, ये बात भी अच्छी तरह समझ में आ गई। प्रकृति जननी के मोहिनी, परितोषिनी, संघातिनी आदि रूप में दर्शन हो गए। कुछ कालोपरांत पीपा जी का चरित्र हम बाद में सुनाएंगे आपको, लेकिन अभी इनसे संबंधित बात इसलिए बता रहा हूँ कि कुछ कालोपरांत ही राजर्षि पीपा जी को कृतार्थ करने के लिए जब आचार्य चरण द्वितीय बार वैदिक श्री वैष्णव धर्म के प्रचार एवं दिग्विजय करने के लिए चले थे, उस समय आचार्य की पीनस अर्थात पालकी परम श्रद्धालु शिष्यगण ही बारी बारी से ढोते थे। वो चरित्र फिर मैं आपको सुनाऊंगा आगे कि जो भगवान रामानंदाचार्य जी के शिष्य लोग थे, महान सब सिद्ध पुरुष थे, और यही लोग महाराज जी की पालकी में कंधा लगा करके उसको ढोते रहते थे। इनको आनंद आता था गुरुदेव भगवान की सेवा करने में। स्वामी श्री अनंतानंद जी महाराज और नरहरियानंद जी चमर लिए हुए दोनों ओर से चलते थे। और उस समय योगी राज जो योगानंद जी थे, वो ठाकुर जी का सिंहासन सिर पर लिए हुए पीनस के आगे आगे चलते थे। वो भी पीठ दे करके नहीं, उल्टे पांव, अर्थात भगवान रामानंद की पालकी के आगे आगे चलते थे, लेकिन भगवान रामानंद की ओर पीठ करके नहीं, मुंह कर किए रहते थे भगवान रामानंद की ओर और पीठ की तरफ चलते थे। ऐसे महान योगी थे योगानंद जी। पीनस रूपी घटाटोप से आच्छादित महान प्रभाकर के सूचक बाल्य खिल्ली ही मालूम पड़ते थे। बाल खिल्ली ऋषि की तरह शोभा होती थी। योग शक्ति संपन्न वे ही ऐसा कर सकते थे। योग सिद्धि के लिए कोई संभव हो सकता है, नहीं तो संभव ऐसा नहीं हो सकता है कि नदी नाला पहाड़ जंगल सब जगह इस तरह से कोई उल्टा चल ले। पीठ की तरफ चलते थे, आंख तो रहती थी आगे भगवान श्री रामानंद जी के दर्शन करने के लिए, और पीठ की तरफ तो देखते नहीं थे, तब भी पीठ की तरफ ही चलते जाते थे वो। तीन तीन कोस पर रुकते थे महाराज जी, तभी रुकते थे। तीन कोस अर्थात दस ग्यारह किलोमीटर तक लगातार जंगल पहाड़ नदी वन पर्वत में सब जगह से वो पीठ की तरफ ही चलते थे। और महाराज चारों तरफ भगवान ये भक्त लोग जो थे, अनंतानंद जी आज संत लोग, वो लोग पहुंच करके आसन लगाते थे। बड़ा जोश रहता था उस यात्रा में महाराज जी के।
और ठाकुर जी के तंबू के द्वार पर श्री कबीर दास जी विराजते थे, जिनका चरित्र मैं आपको सुनाऊंगा बाद में। और पुजारी का काम श्री योगानंद जी करते थे। योगानंद जी जिनका चरित्र आप श्रवण कर रहे हैं, कपिल भगवान के अंशावतार, ये योगानंद जी महाराज पुजारी का काम करते थे। अति निकट रहते हुए भी उन्होंने कभी सदगुरु में अभिनय का परिचय नहीं आने दिया। भक्तों, जब बहुत पास में सेवक रहता है ना, तो कभी-कभी लापरवाही से अभिनय कुछ हो जाता है उससे, लेकिन ऐसा उन्होंने अपने जीवन में कभी नहीं होने दिया। और उधर श्री पीपा जी ने भी बड़े प्रेम से स्वागत की तैयारी किया था। राजर्षि के आग्रह करने पर भी राजसदन में उतरना किसी ने स्वीकार नहीं किया था। अब पीपा जी के चरित्र में फिर मैं इस बात को और विस्तार से सुनाऊंगा। अभी मैं योगानंद जी की बात आपको सुना रहा हूँ। तब उस समय पूर्व से ही बनी हुई पर्ण कुटिया में ही सबने आसन लगाया था और आचार्य भगवान के लिए काशी श्रीमठ की गुफा के बिल्कुल जैसी ही एक सुंदर पर्णकुटी बनी हुई थी और ठाकुर जी तंबू में विराजते थे। उस समय चातुर्मास से वहीं गागरौन गढ़ में व्यतीत किया गया था और देवोत्थानी एकादशी के बाद जब पयान की अर्थात प्रस्थान की तैयारी हुई थी, तब गुरु योग में महाराज घबरा गए थे पीपा जी महाराज, और वो इतने विरक्त हुए कि राज्यभार पुत्र को देकर विरक्त वेश में पीपा जी साथ हो करके चल दिए। और उस समय पट्ट महिषी पद्मावती स्मृति, जिनको गुरुदेव ने सीता सहचरी कहा था, उन्होंने भी बिल्कुल वैदेही का सा अनुगमन किया और राज्य वैभव और तमाम धन धान्य सब कीमती कीमती रत्नाभूषण वस्त्र आदि त्याग करके एक कंबल की कफनी फाड़ करके धारण किया था माता सह, सीता सहचरी ने। ये देख करके योगानंद महाराज बिल्कुल करुणार्द्र हो गए। उनको लगा कि ये रानी इतनी छोटी उम्र की और कितना कष्ट सहती हुई ये वन में जाने को तैयार है। तो उन्होंने अपने योग बल से, योगानंद जी ने अपने योग बल से ही उसी रूखे कंबल को की कफनी को दिव्य साड़ी के रूप में परिवर्तित कर दिया।
और इस बात पर भगवान रामानंद बहुत प्रसन्न हुए कि तुमने एक भक्त नारी की सेवा की है, तुमने उनका कष्ट दूर किया, इसलिए बहुत अच्छा काम किया है। ऐसे ही पुरुषोत्तमपुरी में, अर्थात जगन्नाथपुरी में, जब महाराज जी बाद में यात्रा सुनाऊंगा, वो बात मैं भी बता रहा हूँ कि योगानंद जी ने क्या क्या किया था। तो जब महाराज जी वहाँ पहुँचे थे तो कबीर दास जी ने महाराज समुद्र के तट पर जो मंदिर की क्षति हुई थी समुद्र के द्वारा, उस जगह जाकर चिमटा गाड़ दिया था, सिंधु को डांट लगाया था कि सावधान, यहाँ से आगे बढ़े कि अगस्त की तरह से फिर से कोई चरित्र होगा, अर्थात तुमको मैं पी जाऊंगा। और समुद्र फिर डर से रुक गया और वही स्थान कबीर टेकरी के नाम से जगन्नाथपुरी में प्रसिद्ध है। उन्हीं दिनों ठाकुर जी के बिहार के चंदन तालाब का जीर्णोद्धार कार्य चल रहा था। जीर्णोद्धार का कार्य तो समाप्त हो गया, लेकिन जल नहीं निकला। तो संयोग से उधर योगानंद जी पधारे। बहुत से उत्कलों को वहां जप तप करते देखा। पूछा कि क्यों ये सब जप तप हो रहा? बोले महाराज तालाब का जीर्णोद्धार का कार्य तो पूरा हो गया, पर जल नहीं निकला। तो श्री योगानंद जी महाराज उस सरोवर के मध्य में जाकर के आसन लगा के बैठ गए और समाधि लग गई। और दो दंड उनके आसन भूमि के त्याग देने के बाद धीरे धीरे, अर्थात उनका आसन ऊपर उठ गया। जिस आसन पर बैठे थे वो जमीन से ऊपर उठ गया आसन, तो दो हाथ ऊपर उठ गया आसन जब जमीन से, तो उसी समय सरोवर से जल निकलना शुरू हो गया और जल ऊपर ऊपर उठता जाता था और आसन भी ऊपर उनका उठता जाता था योगानंद जी महाराज का। महाराज उस समय उस चंदन सरोवर में जो जल दिव्य गति से ऊपर उठ रहा था, उसने उनका योगानंद जी महाराज का चरण स्पर्श करने के लिए तीव्रता से ऊपर उठा जल, और उस जल में समाधिस्थ योगिराज तैरने लग गए। तब जनता में जय जयकार मचा।
और योगानंद जी की शक्ति लोगों ने देखा कि गुरुदेव भगवान के शिष्य किस प्रकार से सूखे सरोवर को पूरा जलमग्न कर दिए और फिर जीर्णोद्धार करने वालों को वो अपार प्रसन्नता हुई। इसी तरह से महाराज जब दक्षिण विजय यात्रा में जमात शेषाल, शेषाचल पर पहुंची थी, उस समय वहाँ के पार्वती जो सुविस्तृत मैदान में वैकुंठ द्वारा, जिसको वैकुंठ कोहल भी कहते हैं, वहाँ पड़ाव पड़ा था। तो बड़े प्रातःकाल पुजारी योगानंद जी धनुषधारी जी के पूजन से निवृत्त होकर मंदिर में दर्शन को गए। योगानंद जी को पुजारी जी कहते थे महाराज जी। भगवान श्री रामानंद जी योगानंद जी को पुजारी जी कहते थे। तो वहां जाने पर मंदिर के द्वारपाल ने रोक करके कहा कि किसी भी कंठीबंध त्रिपुंडधारी को मंदिर में जाने की आज्ञा नहीं है। बस इतना सुनते ही योग बल से श्री बालाजी के पास पहुंच गए, अंदर प्रवेश कर गए योगानंद जी। और वो लोग द्वारपाल देखते ही रह गए और वो योग बल से अंदर जाके बैठ गए। और श्री वैष्णव का जो पारस्परिक राग द्वेष शांत करने के लिए उन्होंने इस प्रकार से उपाय किया और सबको उपदेश करवाया गुरुदेव भगवान से। और फिर सब दक्षिण भारतीय महाराज जी की शक्ति को समझ पाए। योगानंद जी ने इस कार्य में महाराज जी की सेवा की थी और वहाँ के लोगों के ऊपर कृपा की थी। तो वहाँ के लोग पहले समझ नहीं पाए थे महाराज जी की शक्ति को, तो विरोध कर रहे थे। जब योगानंद जी ने अपने योग बल से जहाँ जहाँ रोक लगी थी हर जगह जाकर पहुँच जाते थे, तब सब लोग योगानंद जी की महिमा का गान करने लगे। तब श्री योगानंद जी जी ने कहा कि मैं तो शिष्य हूँ, आप मेरे गुरुदेव को पहचानिए, ये साक्षात राम जी हैं। तब दक्षिण भारतीय लोगों ने फिर भगवान श्री रामानंद जी महाराज की शक्ति को समझा। योगानंद जी ने ये सेवा गुरुदेव की की थी और जनता की भी सेवा इस प्रकार से की थी। भक्तों से योगानंद जी महाराज कपिल के अवतार थे ना। भगवान रामानंद जी महाराज ने तो अच्छी तरह से समझ ही लिया था कि इनके अंदर योग शक्ति जितनी है उतना संसार में किसी के पास नहीं है। इसलिए सेवा कार्य में दक्षिण भारत में भगवान श्री रामानंद जी ने योगानंदाचार्य जी को बहुत दिन रखा। श्री योगानंद जी महाराज धर्म के प्रचार के लिए एवं विद्रोह शमन के लिए दक्षिण में गुरुदेव की आज्ञा से ठहर गए थे।
एक दिन लिंगायत संप्रदाय के श्री चरकाचार्य जी से सत्संग छिड़ा। वेदोक्त एवं तंत्रोक्त अवतरणों और उनके तात्पर्य को न्याय की कसौटी में कसने में उभय आचार्य बहुत देर तक संलग्न रहे, मध्यस्थ कोई नहीं था। तब स्वामी जी ने अंतरिक्ष में अंतरिक्ष में विराजमान देवताओं को मध्यस्थ बनाया और चरक स्वामी ने भी उसे मान लिया। फिर धूम से शास्त्रार्थ छिड़ा। उभय पक्षी युक्ति और प्रमाण समाप्त हुए। तब योगींद्र के पक्ष में निर्णय करते हुए आकाश मार्ग से भुवन भास्कर की दिव्य वाणी हुई। साक्षात भगवान सूर्य की दिव्य वाणी प्रकट हुई कि सृष्टि की उत्पत्ति और संहार विरोधी धर्म होने से सर्वेश्वर ने आवेशावतार रूप से राजसिक शक्तियों का समन करने के लिए और तामसिक शक्तियों का समन करने के लिए अवतार धारण किया है। तुम लोग उनको पहचानो, वो साक्षात ईश्वर हैं। सूर्य भगवान ने यह आकाशवाणी की थी भक्तों। तो फिर वो जो विवाद था वो सब शांत हो गया और सब चरणों में पड़ गए और उन लोगों ने योगानंद जी के माध्यम से भगवान श्री रामानंद को पहचानने के लिए शक्ति प्राप्त की थी। दक्षिण भारतीय संत, साधक, विद्वान, इन लोगों को ऐसा लगा कि शायद हम लोगों का संप्रदाय समाप्त हो जाएगा और या हम लोगों का धर्म परिवर्तन होगा, संप्रदाय परिवर्तन होगा। परंतु श्री महान योगानंद जी उदार चेता ने सिर झुका करके पृथ्वी की ओर दृष्टि किया और मधुर स्वर से कहा, अपने राम को तो श्री गुरु महाराज की आज्ञा है कि जिस संप्रदाय में जो पला है उसी में दृढ़ करके उसके मार्ग को प्रशस्त कर देना चाहिए। किसी संप्रदाय को न तो तिरस्कृत करना है और न झुकाना है और न हमको उसकी महिमा कम करनी है। बस उसको भगवत भक्ति के मार्ग में लगाना है, उपद्रव नहीं हो इसके लिए उनको ज्ञान कराना है। वैदिक मर्यादा अनुकूल पालन करना यही कर्तव्य है। इसलिए सर्वव्यापिनी सत्ता की विद्यमानता में ही कोई भटकेगा नहीं। तो वास्तविकता जो है उसका ज्ञान कराना हमारा कर्तव्य है, न कि हम किसी को नीचा दिखाने के लिए आए हैं। तब वो लोग सब जो दक्षिण भारतीय लोग जो थोड़ा विरोध में थे वो सब चरणों में पड़ गए और बेचारा लिंगायत जो था वो तो पानी पानी हो गया। उसने कहा, आपके उपदेश ने सचमुच मेरे हृदय क्षेत्र में बद्धमूल जो द्वेष था, उस द्वेष के विष वृक्ष को उखाड़ दिया और अब मैं विष्णु द्रोह त्याग की प्रतिज्ञा करता हूँ। अब मैं कभी विष्णु द्रोह नहीं करूँगा। मैंने ना समझी बस विष्णु द्रोह बहुत किया जीवन में, मेरी चपलता को क्षमा करिए। अनंतर वो अभिवादन करके चला गया और दस दिन बाद श्रीनिवासाचार्य जी आए। वे पूर्व परिचित की तरह मिलकर कहने लगे कि जमात की शेषाचल एवं श्रीरंगम जाने की सूचना मिल चुकी थी। अब तो खबर लगी है कि जमात सहित स्वामी जी पुनः पश्चिम भारत विजय करने काठियावाड़ चले गए हैं। तो भारी लालसा रहते हुए भी अभाग्यवश समय पर उपस्थित नहीं हो सका, अर्थात गृह कलह के कारण घर पर रुक जाना पड़ा। मेरी अनुपस्थिति में मेरे भतीजों ने मेरी संपत्ति पर अधिकार कर लिया। वे दुर्योधन की तरह सुई के नोक के बराबर पृथ्वी नहीं देना चाहते, इसलिए कई पंचायतें हुई, परंतु वह किसी की नहीं मानते। जिस दिन आपकी जमात शेषाचल पहुंची है, उसके दूसरे दिन उन्हीं लोगों की तरफ से पंचायत बैठी थी, इसलिए अपने सत्व और संपत्ति के रक्षार्थ मुझे वहां रुक जाना पड़ा। पक्षपाती इन पंचों ने बहुत दिनों तक रक्षा करने एवं अधिकार बनाए रखने के उपलक्ष्य में मेरी संपत्ति का आधा भाग मेरे भतीजों को दिला दिया है। इस निर्णय से असंतुष्ट होकर मैं अब यहाँ चला आया तो दूसरा मर्मांतक दुखदाई समाचार ये सुना कि आपने वैष्णव द्रोही शैवों का आतिथ्य स्वीकार किया है। और इतना कहते कहते आचार्य जी की आंखें डबडबाई। उनको ये भ्रम हो गया था भक्तों कि वैष्णव द्रोहियों का आतिथ्य स्वागत स्वीकार करना ठीक नहीं है। योगानंद जी ने कहा कि भाई ऐसा नहीं है, मैं वैष्णव द्रोहियों को भी विष्णु भक्त बनाने के लिए भगवान रामानंद की कृपा का वितरण करने आया हूँ। आपके भतीजों ने आपको कष्ट दिया है, उन पक्षपाती पंचों को क्या कहा जाए। आपकी उपस्थिति में ऐसा ही निर्णय करना उन लोगों की प्रथम से सीखी पड़ी सीखी पड़ी हुई बातें थी। तो आप दुखी मत होइए, वह सब ठीक हो जाएगा। आप उसकी चिंता छोड़ करके हनुमान जी और भगवान राम की सेवा में लग जाइए, अपने आप सब ठीक हो जाएगा। फिर उन्होंने भगवान के प्रिय शिष्य योगानंद जी की बात को मान लिया।
तो दक्षिण भारत में इस तरह से जहाँ जहाँ विषमताएं थी, जहाँ जहाँ खींचतान थी, वो सबको महाराज योगानंद जी ने ठीक कर दिया। सभी को शांति का मार्ग दिखलाया, भगवत भक्ति का मार्ग दिखलाया। विवाद, कोलाहल, संघर्ष, अशांति सब गुरुदेव की कृपा से उन्होंने ठीक कर दिया। और उसके बाद फिर वो वहाँ से फिर द्वारावती के लिए अर्थात द्वारकापुरी के लिए प्रस्थान किए हैं। और नीड़पाद में एक पोखरे पर सुंदर वट वृक्ष के नीचे कुछ दिनों निवास किया। वहाँ आने वाले सांसारिक प्राणियों की कामनाओं को योग सिद्धि से संपूर्ण करने लगे। और वहाँ की रानी सूर्यबाला देवी पुत्र के लिए नित्य वेश बदल करके आती थी, झाड़ू लगाती थी, स्वामी जी की आरती उतारती थी। और योगानंद जी महाराज ने फिर वहाँ सरसों के दाने छींट दिए। तो जो जमात के पक्षी रूप में गगन मार्ग से आए हुए थे वो दाने चुगने लगे और फुदकते रहे। तो जो तमोगुणी सिद्धि वाले थे वो सब वहीं पर मोहित से हो गए और फिर वो चरणों में पड़ गए और बोले, आपने हमको दंड नहीं दिया, हमारे ऊपर कृपा की है, इसी से हम आपके चरणों के हो गए हैं। और इसके बाद फिर महाराज सुदामापुरी गए हैं योगानंद जी। गुरुदेव भगवान तो पहले ही जा चुके थे। वहाँ एक चित्रकार रहता था, उसी के यहाँ ठहरे। वो बड़े प्रेम से सेवा करने लगा और वो भगवान की कृपा प्राप्त करना चाहता था। बात ये थी भक्तों की वो सुदामापुरी में रहने वाला जो बहुत प्रसिद्ध चित्रकार था, उसको नाहरू रोग हो गया था। उस समय उसका इलाज नहीं हो पाया। तो यही चाहता था कोई संत कृपा करें तभी ये ठीक हो सकता है। एक दिन योगानंद जी की दृष्टि उस पर पड़ गई, उसी समय उसका रोग जड़ मूल से समाप्त हो गया और वो चकित हो गया कि इन्होंने तो कुछ किया भी नहीं, केवल दृष्टि डाली है और मेरा रोग समाप्त हो गया। तो फिर सब लोग वहां के जान गए कि ये तो साक्षात कोई ईश्वरीय अवतार है। तब योगानंद जी ने बतलाया कि मैं तो भगवान श्री रामानंद जी का शिष्य हूँ। और उस चित्रकार ने फिर योगानंद जी का भी चित्र बनाया और उसको अपनी पूजा में रख लिया और भगवान श्री रामानंद जी का भी चित्र बनाकर पूजा में रख लिया। भक्तों, श्री योगानंद जी का चरित्र आगे और सुनाऊंगा मैं। आज महाराज जी को और उनके शिष्यों को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे। सियावर रामचंद्र की जय, श्री रामानंद भगवान की जय।